हेलो गाईज वल्कॉम बैक्टोड इस्टेडी दिस इस दिरस्कुमार अभी हम तो करने वाले हैं नौन वर्वल का सुपर क्रस्ट ठीक है अब यह नौन वर्वल रिजनिंग आपके ना एयर फॉर्स के अंदर तो पाच कोईशन तो डिक्टो आएंगे ठीक है और आपको लग पेपर कटिंग वाले जो कोईशन होते हैं वह गी नौन वर्वल में आते हैं ठीक है तो नौन वर्वल आगे इस जितने भी टाइप्स आपकी एक्जाम में आते हैं वह सब में इसके अंदर पढ़ा दोंगा आपको टेंशन मत लो और कोस्ट गार्ड वालों को लगता है ना तो उसके अंदर पास से छे सवाल पास तो हन्रेड पॉसेंट फिक्स है कि आएगा किसी किसी सिफ्ट में छे भी दे देते हैं ठीक है और मैं इस इसकी गार्यांटी देता हूं कि आप इस सवाल को एक्जाम में पाच सेकेंड के अंदर करोगे अगर प्रैक्टिस बहुत हिसाब से और जो मालोगी एकजाम के दो चाल दिन पहले भी देख रहा ना तो वह भी बच्चा 10-15 सेकेंड में अराम से सवाल को कर लेगा ठीक है पैनिक नहीं हो ना कि नौनवर्बल बहुत डिफिकल्ट है आज के बाद एजी लगेगा वनसॉट क्लास आज चाकर नई इस तो सट्टिंग में 600 अब फिलाल होगे अभी कोई बच्चा जोईन करता तो उसको 513 रुपयत में ये बैच मिल जाएगी और इस बैच के अंदर आपको वाई ग्रूप की रागा की कंप्रीट क्लासेस कराई जाती है इंग्लिस ग्रामर की कंप्रीट कराई जाएगी ग्रामर की कंप्रीट वीडियो रागा के अंदर मैथ रिजनिंग और दीके आती है उसकी वीडियोद मिल जाएगी प्रैक्टिस करने के लिए पीडियेफ मिल जाएगे और साथ में आपको फुल मॉक टेस्ट मतलब टेस्स सेरीज वेगरा सब कुछ इस बैच के अंदर मिल जाता है अलग से कुछ नहीं खरना पड़ेगा बुक्स वेगरा खरने के जुरत नहीं पड़ेगी इतनी सफीसियंट चीज़ें मिल जाती है कि आप यहां से पड़के अपनी प्रिप्रेशन को बेस्ट कर लोगे और वहीं पे कोस्ट गार्ड का कोई बच्चा है तो सेक्श सब्सक्राइब इसके लिए आप इडिटिट इस्टेडी आपको डाउनट कर सकते हो अगर यूज करें आए तो वाट्सप करके पूछ सकते हो सब्सक्राइब हम देखो एक काम करेंगे कुछ इंप्टेंट रूल्स के बारे में पढ़ेंगे पर ठीक है क्योंकि नॉन्वर् करें तो हम सबसे पहले शीज़ दे तहिते हैं क्लॉक्वाइज क्या होता है क्लॉक्वईज में और एक चीज़ होता है एंटी यijnaine debug झांड हो खॉन चीजों को जानवर्ट हमारी घड़ी से होती हैं लाइक 12 ऐइक 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 ठीक है यह बारा हम जब घड़ी की डार तो इसको हम कहेंगे clockwise मतलब गड़ी के दिशा में और वही पर गड़ी हमारी ऐसी है बारह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस एगारा बारह तो गड़ी तो एक्चली चलती है ना से बारह से एक दो तीन ऐसे चलती है लेकिन हम उसके direction वजाएंगे चार पाँच देखो पांच से चार चार से तीन नियासे इस direction वे गर कर जाने लगे न यह क्या बाई anti clock वाइस घड़ी के विपरित दिसा यह क्या गड़ी की दिसा और यह हमारा चीज़ों को सीखेंगे हम left and right के बारे में सीखते हैं left क्या है और right क्या है मालो कोई अगर आप ये इंसान जब अगर आप मुबाईल पे देख रहे हो या फिर कोई laptop पे देख रहा है जान सुनना मुबाईल या laptop पे चीज देख रहे हो ऐसी तो आप copy को भी रखते हो तो आपका face कि इदर होता है आप इधर सा देखो imagination वाली चीज़ है थोड़ा सा imagine करोगे चीज़े काफी हद तक सुधर जाए होगे चलो तो हमारा left इधर right इधर clear तो left-right समझ में आ गया अब थोड़ा सा angle के बारे में समझ रहे है एंगल क्या होता है मान लो में एक्सस बनाता ही है एक्स एक्सस होता ही है यह से xy पे जाएंगे तो कितना degrees आ रहे है बताओ इस x से y के बीच में कितना degree बनते है 90 degree और वहीं पर हम ना गर एक्सस से y के जब देखो y के यह बीचो बीच का जो angle होगा ना यह यह वाला party यह कितना degree होता है 45 degree यह समझ में आ रहा है वैसे गर कोई axis है यह तो मान लो एक्स यहां पर आ रहा है वाई डैस पर आ गया ठीक है तो यह कितना degree पूरा रोटेट किया बाई 270 degree क्यों क्योंकि 90-90 तीन बार वना एक एक्सस के अंदर नपपे फिर दूसरे में नपपे तीसरे में नपपे 270 चला गया और वही अगर यह एक्सस से उड़के पूरा का पूरा ग यहां तक घूमते हैं यहां तक कितना जाएगा यह चीज बताओ बताओ मैंने को अब देखो एक्ससे वाई 90 डिगरी और यह वाला आधा मतलब 45 डिगरी मतलब 45 प्लस 90 कितना गया भाई 135 डिगरी तो यह सभी चीजों को थोड़ा सा जानना बहुत दोरी है अगर मैं फिर से एक चीज पूछू आपसे लेकि देखो अगर मैं यह आपसे पूछता हो ना कि अगर कोई है एक्ससे ना एक्स डैस है हमारा वाई एंड वाई डैस है एक्ससे चलता है और यहां आके रुख जाता यह टोटल कितना डिगरी तो यह 90 डिगरी यह 90 डिगरी लेकिन यह 45 डिग है तो यह सबी चीजों को कब समझेंगी एक बॉक्स के अंदर ही हमारा देखना चल रहा होगा लाइक अगर कोई है ऐसे करके ठीक है यहां पे है एरो और अगले वाले में देखना अगर यह एरो ना दे देगा यहां पे तो बताओ कितना डिगरी रोटेट किया बोलोगे न सब्सक्राइब कितना डिगरी तो पहले यहां पे था और यहां पे आगया मतलब 45 डिगरी अंडिकलोग वही तो यह सबी चीजों को समझना बहुत इंपोर्टेंट है यही सिम चीज अगर समझ में नहीं आएगी तो फिर आब आखी नहीं मनात होगे ठीक है चलो हम सभाल द इसमें एक स्कुएर है इसमें भी एक स्कुएर है और इसमें भी एक स्कुएर है और इसमें भी एक स्कुएर है तो यह देखो एक सही तिसा में नहीं चल रहा है पहले देखो स्कुएर यहां था ना अब यहां आ गया तीसरे में यहां आ जाता तीसरे में यहां आ जाता चो पहले ही यहाँ चला जाता है, फिर बीच में चला जाता है, پिर इदर आ जाता है, फिर इदर कुछ समर्ज में नहीं ही आग है, जब भी ची छेंद है इस तरीके से पूरा अगडम-गडम करके दे दिया जाए न तो आप इसको numbering करो, लाइक यह हमारा एक नंबर है यह हमारा दो नंबर है यह हमारा तीन नंबर है यह हमारा चार नंबर और यह पाँच नंबर और एक्जाम में नंबरिंग करने की जलुद नहीं पड़ेगी बस आपको समाझ आ रहा हूं ठीक है सेकेंड में एक फोटो का पोजिशनिंग कर दो कि अर अंसर आ जाए ठीक है लेकिन स्टार्टिंग में ज्यादा लगेगा लाइक बीस सेकेंड लग जाए पचीस सेकेंड लगेगा अब मैंने बोला आपको क्या करना है नंबरिंग कर दिया आपने वन टू त्री फूर कब ऐसा करेंगे हम लोग जब कुछ भी अगडम बगडम हो कुछ भी एक सिक्वेंस में नहीं हो एक सही तरीके से आगे नहीं बढ़ रहा है रहता है कि एक एक पोजिशन एक अस्थान आगे जा रहा है तो हम कुछ सोचते भी लेकिन यह चीज़ क्या है भाई नो टंगी च हम चोथे वाले को पाचवे में लेजाएंगे हमारा यहीं मोटो रहेगा पाच फोटो होने चाहिए पाचवे के बारे मतलब चार दिया हो पाचवा पूछे तगासा करेंगे अब देखो पाचवे में कोई भी फोटो उठा सकते हो लाइक अगर हम देखो इसके अंदर दो ट्राइंगल एक तो सिधर ट्राइंगल है और आए उल्टा ट्राइंगल है हम ना फोटो नहीं देखेंगे हम पॉजिशन देखेंगे अम मतलब इसका बंवी जो डॉटो है अब यह मैं खरना कि इसका उल्टा ट्राइंगल देखेंगे है उससे हमको कोई मतलब नहीं है हमको पॉजिशन से मतलब है इसके जो सबसे उपर में है हम उपर वाले पॉजिशन पर जा रहे है फोटो से अपने को कोई मतलब नहीं है अपने को पॉजिशन से मतलब है ठीक है क काते हैं ना कि seat पर चेहरा किसी का भी हो cm के गुरती पर बैठ जा कोई भी पावर उसके पस होई रहेगा इसलिए टॉप वाले पर बैठा कोई भी उससे मतलब नहीं है बस देखना यह जा कहा रहा है तो यह इंसान चला गया है बीच में तो मतलब इसके जो टॉप पर बैठा कर भी निए एंडसी के अंदर ही है अब मैं देखूंगा एक चीज जो ठीक है अब देखलो इन दोनों में क्या फ़र्ख है इन दोनों के टॉप के फोटो ना difference है बतलब इसके प में सरकल और इसके टॉप में क्या है तो या तो इसका square देखलो अगले वाले में कहां गया है तो इसके सेंटर वाले में कहा गया है मतलब इसके सेंटर में जो चीज न यह वाली दिखरी है यह यह वाली रही यह जाएगी यहा आजए तो बताओ यह चीज पहां पर है भंलो के D थी तो पहले चहाट बीकों पर चहाट चुके थे विकाज हमारे center में triangle नहीं है ठीक है और C के अंदर देखो इधर circle है तो ये हमारा होना नहीं है तो हमारा A बिल्कुल भी सही answer है देखो अब बोलो के sir ये दो photo के अनुसारा हम क्या देखा सकते हैं पूरा करके दिखाओ धम है तो अच्छा धम किया बात आ गई देखो अब इ तो देखो इसका एगन है रहे säger रहे और बहूत से किया रहे है अब देखो ध में क्या एक दाने करना इसका जो ये photo है जान्त सुनना इसका जो ये photo है ठीक है अगले वाले में कहाँ गया तॉप पे गया मतलब जो नीचे में था वो उपर चला गया तो इसका मतलब इसका जो सबसे नीचे सरकल है अगले वाले में तॉप पी जाएगा तो आजो इस सवाल को करो गया वीडियो को रूख कि उसी तरीके से अब देखो बोलोगे क्या वही पैटर्ण है मैं बोलूँगा हाँ देखो इसका यहाँ था अब देखो वहा गया अब देखो उपर गया अब देखो नीचे गया बट गाईज यह फिर पी एक हल तक सीरीज में ह ठीक है फिर पी हम उस लॉजिक कर लगा की यूज़ कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है बट फिर भी एक सीरीज में है कि हमने को ये तीन पोजिशन मन रहे हैं यहाँ पर देखो इसी के इर्दिगिर्द घूम रहे हैं तो ऑविससे चीज है भाई देखो जब हमारा एस में जाएगा और एक दो पहले ईस देखो सीधा था फिर में आएगा सीधा ठीक है फ्यारा सीज था यह हमारा समें डेखो दुनों में सीधा सेंठर हुआ फिर उपर गया फिर देखो नीचे आ गया फिर उपर गया मतलब पहले सीधा फिर उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा फिर मेरा टॉप पे जाएगा सीधा होता है तो टॉप पे जाके सीधा होना मांगते है तो डी के अंदर देखो उल्टा हमारा ये गलत है तो हमारा भी सही है तो मैंने एक तो पूली मार दो हमने बोला चलो ठीक है मार देते हैं आप क्यों मार देते हैं अब दो और तीन में रिलेशन देखो भाई जो फोटो इसका सभीज में आना इसका टॉप पे चला गया है यह उल्टा था ना यह जाके सीधा हो गया है तो मेरे यहां पर जो टॉप देखो सरकल में है, वो जाकल पर सीधा हो जाएगा. मेरा जो यहां पर फोटो हो गाला है यह संधा हो एगा फ्लस को किदर भी हूए है। टीक है अगली वाले में देखो नीचे आगे writing हूए है तो मेरा s पे जो सिध्या है न नीचे आगे उल्टाओ यहां पर दीगए हमारा जो यहां पर ना फोटोा प्लस तो फोर्थ में जो प्लस पे वो नीचे आ जाएगा तो हमारा देखो यह चीज है बिल्कुल भी और दोनों तरीके के बनाओ आप बना लोगे 100 पॉसेंट बना लोगे कोई रोक नहीं सकता आप कोई सवाल बनाने से ठीक है देखो भाई सबसे पहला क्या करोगे वन टू का फॉर ठीक है यह हमारा फिप्थ है हम क्याते हैं कि देखो डी ना एक सीरीज में चल भी रहा है देखो डी यहां है फि फिर वैल को डाओ पर जाएंगा इस थरीके से सही हमारा चाहला कोशने बडिड़ी बात है फिर दो को भी नहीं देखेंगे seems alone अब स्टार को देख को देख सकते हैं लेकिन स्टार देखो न एक के अंदर उल्ठा फर तो देखो मुंदर सब्सेंटा उलटा है तो देखो पह गापी हो ठीक है तो यह चीज कहांहां है बोलो की सार इसमें कोई बड़ी चीज आपने 30 मार् कानवाली नहीं काम करती यह चीज आपको एक अंदर भी इख भी होगी क्सिरीज के अंदर १ी दिख बड़ काम कर दिया आप जिसले समझाया यह यह रो देखो पहले इधर था अगले वाले में इधर गया तो मतलब क्या यहां से यहां क्या मतलब गड़ी की उल्टा मेरा इधर किनу तो तो एक था डी में और मेरा बी में तो हम दो बी तो वैसी चाट चुके थे क्योंकि अपने को ना एंड स्टार का पोजिशनिंग सही नहीं था तो हमारा बचा कौन सा डी है तो सही है हमारा तो यह चीज थोड़ा सा ध्यान दोगे चीजे काफी हद तक इजी रहती है नौन वर होगे तरीका मालूँ मी या प्रैक्टीस ही नहीं तो पिर तरी का मालूम कर की क्या चार्ट है फिर यहां जटता है फिर यहां जटता है तो इसका मतलब क्या है अपरी देखो यहां पर आना तो इसके बाद क्या होगा इसके अंदर एक सी यहीं पर रहेगा कोई उसको रोक नहीं सकता है तो भी कहता है कि भाई यहां हम तो तुम्हारे साथ नहीं आएगे हमारा X नीचे रहेगा तो हम गये तुम लेंगे भी नी तू रख ले जा रखने तरह को ठीक है अब आके देख लो यह ट्रैंगल कहा जाता है पहले यहां पर पहले नीचे है फिर देखो नीचे है फिर उपर चला गया ठीक है एक्स के साथ ना अदलाबतली कर रहा है अपने में लो खेल कर रहे है तूँ आज आ जा थीक है तूँ आ जा तो इस बार भी गहाई जाएगा मार ट्रैंगल इधर जाएगा तो कहों कि सर इसमें वह बहुए बहुत बपड़ी चीज की नहीं है आपने यहें केंधर भी है सींदर पी ङंदर है ऍसी गर तरीके स्काइब फीर हेना तो इसके सेंटर में जो स्कृर्र में आगे कहीं नहीं दिख रहा है इसके सेंटर में जो डी में मैं दिखना नहीं चाहिए तो हम कैसे देखेंगे, भाई देखो, इसका जो हम सेकेंड में जो टॉप पे था ना, वो अगले वाले में ठाड़ में नीचे आ गया, तो इसके जो टॉप पे जाएगा ना, वो अगले वाले में नीचे आ जाएगा, तो T मेरा नीचे होना चीए, उसे साब से C के अंदर है, थीक है तो मेरे को यही तरीका ज़्यादा सही लगता है numbering वाले भी जल्दी अंसर आता है ठीक है कितना भी complicated nonverbal बना दूना तो इस देखो यह sequence वाले तो easy level के होते हैं ठीक है और आप वो time waste कराते हैं सबकी positioning change करने में लेकिन 1,2,3,4,5 जो जो मैंने numbering करके छाट रहा हो ना हर nonverbal की उपर जो पाच figure वाले हैं और सही sequence में नहीं जा रहे है उन पर काम करता है इसके अंदर कोई doubt ही नहीं रखने का बस 2,3 का relation देखके 4,5 का relation खोज लेने का आपने को जो फिर देखते हैं कितना खोजते हो आप मैं कहता हूँ मैं करूँगा मैं कहता हूँ मैं इसको 2 करूँगा 3 करूँगा 4 करूँगा 5 exam में नहीं करना 1,2,3,4,5 विकाज आपको exam पे ऐसे करने का मौका नहीं मिलेगा विकाज आप display पे लिख नहीं पाओगे और white के paper के उपर photo नहीं बनाओगे तो आपको imagine करना है यह हमारा दूसरा तीसरा है इन दुनों के बीच का relation वह लिखने की चीज नहीं है बस मैं समझाने के लिख रहा हूँ exam में मत लिखना हूँ लिखोगे कहां पे मौका ही नहीं स्क्रिन के ऊपर थोड़े लिख दोगे और paper मिलेगा तो बैट के पूरा photo तो बनाओगे नहीं चल जाएगा सारा time इसी में तो हम क्या करेंगे जो हमारा यहां पे photo था ना left side के top पे अगले वाले में left side के bottom में आ जाता है तो हमारा यहां पे left में जो top पे हना भई वो अमारा left के bottom में चाहिए यह होना तो यह देखो A B and C के अंदर यह है बहुत सही है अब देखो जो मेरा right side के top पे हना वो अगले बार center में चला जाएगे तो यह जो हमारा राइट साइड के टॉप में है तो यह सेंटर में आ जाएंगे अब देखो यह एक कट गया हमारा सेंटर में बी में और सी में है अब देखो जो हमारा जो है न यह सेंटर में जो ट्रैंगल है न उल्टा उल्टा वो हमारा देखो राइट साइड नीची आ जाता है तो भाई इसके सेंटर में सिधा वाला triangle है तो हमारा right side में सिधा हुला triangle आगा जो कि हमारा B के अंदर नहीं है C के अंदर है तीन photo देखेंगे exam में तीन सेकेंड लगाएंगे चार सेकेंड लगाएंगे और answer लेकि आएंगे C ठीक है इस तरीके सवाल आएंगे ठीक है इसमें कोई sequence काम नहीं कर रहे है ठीक है आगे जितने भी question करा रहा हो ना मैं आपको sequence काम नहीं करेगा आपको इसके अंदर क्या काम करेगा rotation काम करेगा कैसी clockwise है कि अब एक चीज़ में आपको mirror बताता हूं ठीक है देखो mirror समझा रहता हूं जर्बपड़ अगर मान लो ना मैं क्या लेगी दूँ तो यह कैसा नंबर पी रिखता हूं ठीक है पी को गर मैं right side में सिसा रख दूँ ना चाहे left side में सिसा रख दूँ ठीक है तो इसका image कैसा बन जाएगा ऐसा बन जाएगा लेकिन पी के मैंना जब नीचे में सिसा रख दूँ चाहे ऊपर में सिसा रख दूँ ना आईने के 100 तुकड़े करके हमने देखे है पी वेचारा इसे क्या इसी रह स तो इसका मुँ जो right side में है ना ये बड़ा सा मुंडी वो left side में जाएगा जहां से सुनना मैं क्या कह रहा हूं अगर mirror right या left रहेगा तो उसका side change हो जाता है right यह लेफ्ट में चला जागा left हो राइट है मतलब इसका देखो यह right था और यह left था ना तो इसका मुँ right में था इसका right में था देखो यहां भी right में है ऐसा नहीं बना देंगा इसको यह कहना गलत हो जाएगा ठीक है तो द्यान से सुनना जब भी water mirror कहेंगे तो ऊपर नीचे mirror लगेगा कहीं भी लगा तो same mirror या नीचे तो आपको चीजों को उल्टा कर देना लेकिन जो right में रहेगा जो दूल्टिंग को अगर मैं उपर या नीचे लगा होंगा तो मेरको कैसा मिलेगा still मिरको ऐसा ही photo मिलेगा ठीक है ठीक है अगर आसे मैं लिखता ओ तो मेरको ऐसा फोटो मिलेगा उपर का नीचे आ गया नीचे का उपर ऐसे नहीं मिले यह कहना कर लाता है यह तो वाटर मिरंट थोड़ी है तो साइड मिलर है तो यह मैरर समझा रहा था विकाद अब काम आने वाला भाई सबसे पहले देखो यह जो था ना यह इसके अंदर एक है इसके है यह और B पैसे किसको सेलक्ट करें देखो भाइट पहली बात ने हमारा ऐसे फोटो था इसको आप समय आ रही है ना मैंने स्टेंग में समझाया था इसलिए अब एक बार 90 डिग्री क्लॉक्वाइस कर लो या फिर एड़ी जो भी है ऐसे करने के बाद देखो ऐसा नहीं आया मतलब इसके बाद इसको मेरर कर रखा गया है साइड मेरर तब जाके भाई यह कुछ ऐसे बन जाएंगे देखो हमारा सेकेंड वाला फोटो आ गया मतलब एक नंबर मेरे को क्या करना 90 डिग्री क्लोकवाइस रोटे देख लो इस वाले फोटो को भी वाई कर रखा अगर आप इसको 90 डिग्री रोटेट कर आओगे तो वाई पहले ऐसे कैसे ऐसे मिलेगा लेकिन ऐसे तो यह उपर है लेकिन इसका नीची है जो उसको मेरर करा दो ऐसे देखो ऊपर का नीची नीचे का उपर आ गया सिंपल है अब जागे इसमेंगे इसके इंदर चार फोटो है ठीक है अब सालास्ट वाले फोटो इसको देखोगे अगर आप क्लॉक्वाइज घुमाओगे ना यह ऐसे घुम के आए ऐसे लेकिन बाई ऐसे फोटो कहां पर अब कुछ लोग ना जल्दी बाजी में बी को अंसर कर दें लेफ्ट का राइट आएगा अब जागे इसमें एक दो तीन चार पांच करना ही हमारा सही फोटो करते हैं इस कोईशन में जल्दी बाजी में 90 बच्चे गलत अंसर कर लेते हैं उनको लगता हम सही तो करके आए थी हमको नंबर कहा है गलत मिल गया गलती आप यहां किये थे नौन वर्बल जितना आसान दिखते है ना उतना आसान कभी कबार होता नहीं है अगर आप उसको लाइटली लिलोगे तो आप तो तो चीज यह आसान रहती है ठीक है चलो और पूरी जो PDF में पढ़ा रहा हूं को टेलीग्राम पे अप्लोड कर दूंगा टेलीग्राम पे सर अगला फोटो बताओ क्या हो जागा इसके अंदर अब तो सिंपल है भाई देखो यह इधर से चार फोटो नीची एक फोटो है अब नीचे का फोटो उपर आगे आप इधर की साइड बढ़ते जा रहें मतलब देखो लेफ्ट साइड से फोटो बढ़ रहे है और वो फोट इन फोटो मतलब अगले वाली ही चार फोटो आ जाएंगा थीक यह गोल-गोल आप तुल मिला बश्सी सरकल भी सरकल हो बर बचे और बचे साब रहेखो घर रखा है सिंपल सा लॉक्त है इस्में बताओ इसको मैं आपको solution बताता हूं देखो इसमें कुछ नहीं बस नीचे से mirror कर दोगे न साइड मिरणी water mirror तो उपर वाली चीज़े नीचे आ गई है बस तो इसको अगले वाले में यहां चीज़ें, मतलब यहां से यहां आने में इसने एक घर छोड़ दीया अब देखो अगले वाले में यहां आगया मतलब यहां से मेरे को यहां ले जाने में यह दुनों घर को मैंने छोड़ दिया पहले मैंने इस वाले एक घर को छोड़ा था ठीक है अभी मैंने यह दो घर छोड़ दिये अब इसके बाद देखो अगले वाले में यहां आ गया मतलब यहां से न मैं इधर जा रहा हूँ clockwise एक दो त चार ये चारोच छोड़ देंगे तो बचा ये वाला पोसिशन इसको पकड़ के रंगे तो ये वाला किसमें रंगा है एक अंदर रंगा हुआ है उमीद्या कर लिया होगा आप आरे भाई देखो आप ये फोटो ना विल्कुल भी सिमिलार नहीं इसकी तरह ये फोटो बिल्कुल भी सिमिलार है इसकी तरह तो फिर का खोज रहे हो इसके अंदर ये वला पूरा का पूरा उठागे पिठा तो यहां पे ना इसमें क्या दिखकत है तो ये फोटो कहां दिख रहा आप बी के अंदर है कभी कबार एक्जाम वाले मज़ा लेते हैं आपसे प्यारा सा कोशन देंगे और आपको लगते हैं अईजा थोड़ी दिया होगा एक्जाम वाले तो काफी तेज है कुछ अच्छा सोच के दियो होगे लेकिन इसी में वह लंका लगा देते हैं बच्चों की उन बच्चों को लगता होगा इतना इजी थोड़े होता है कभी देंगे ना वह ले जाते हैं आपका टाइम ठीक है चलो चलो फिर एक सवाल करो इस टाइप का फिर आप अंगले सब बढ़ेंगे अब देखो भाई यह स्क्वायर है यह सरकल तो नीचे है अब देखो चुल मचाक इसको यहां पर इस ट्राइंगल को अभी का कहता ना देख किसी का घर है दूआ रहें घुज जाता है ठीक है फट से गुड़ जाता है तुई घुज गया दिख रहा है तो इस सर्गल कहता है तो घुमेंगा तो हम काई बागी रहेंगे हम भी घुमेंगे तुई भी एक पोजिशन आगे चला गया इस स्क्वायर कहता है तुम लोग देखो एक काम करो तुम लोग घुम हो हमें इसे बीठल बीठल फैल जाएगे खापी जे अभी देखो ना स्क्वायर जो यह जो रेक्टेंगल था ना यह फैल के तोड़ा सा इस तरीके से बन गया बात समझ में आ रही है जैसी ट्रैंगल उसमें से निकलता है फिर से चप् और या है निगल दे रहे है तो फिर पतला हो जाते है तो इसमें से उउगले हो ठीक है कोई खाया यह नहीं है रेक्टेंगल ठीक है तो भी एंड और नहीं होगा इन्दियूहाँ है यहां था हो रिख और फैर यहाँ तरीके से रखोले है तो देखो पिपर कटिंग आपके माइंड का अब एक्जाम में आप पिपर को फाड़ नहीं सकते फाड़ों के तो एक्जाम वाले आपको तोड़ देंगे तो आपको क्या करना है प्यक्या है क्यो अब यह ग्यांना धेको हमारे पास इतना प्यारा सा पेपर था हम पेपर को यह डिर्यक्शन दिखरा Coffee price आपको आप एल ओडियो के नीचे घर दियाATHAN अब मैं वीदियो पर दिखाऊंगा तो नहीं कैसे बस बैष वाले को आपने मोड के नीचे कर दिया अब यह आधा हो गया इस पिपर को मोड दोगे उपर के पाट को नीचे की तरफ तो यह आधा हो जाएगा अब मोडने के बाद हम क्या कर रहे हैं चनाब कुछ और कर रहे हैं पता है क्या कर रहे हैं अब मोडने के बाद पहले काटेंग और इधर से काट रहे हम लोग अब द्यान से सुनना जो अगर काटने के बाद अगर कुछ इस तरीकी का फोटो मिलता है तो और इसको खोलोगे ना अगर मालो यहां पर मैं छेद कर देता हूं पर को मोड के ठीक है तो मालो ना एक सिंपल सा पेपर है इसको मैं पहले आधा नहीं है तो अब बी में वहीं साथ डीजाइन है लेकिन डी में नहीं है डी में भी अतरंगी डीजाइन है तो अपने को यह नहीं मांगता है रहन दो तो निकल भाई ए एंडी नहीं होगा हमाल तो बी एंड सी में से किसी को एक लेना है अब ध्यान से सुनना इस वाले पॉदिशन पर मेरा ना देखो ये एक वर्टिकल रेक्टेंगल बन रहा है दि ना या फिर मैंसे सरकल तो यह थोड़ी बन जाएगा जैसा है वैसा ही रहेगा खूलने पर तो यह देखो ही क्रिशा बना दिया इसको दिक्कत है कि नहीं आप है खूलने के बाद ऊपर वीचे क्या हो रहा मेरे को पता नहीं लेकिन मैंने जहां पर काटा उसकी चेंज नही आगे पिछे बदलते रहे वह अलग चीज है लेकिन यह वाली पोजिशन नहीं बदलने चाहिए तो देखो यहां पर बदल दिया है इसे साफसे मेरा भी सही है ठीक है तो हमारा भी विलुफुल भी सही है आगे देखते हैं चलो बनाओ फिर इसको हम देखो इस पहले ना व चीजे इसको पहले इजर से खोलोगे यह सरकल है तो नीचे सरकल एक और रहेगा मेरे पस ठीक है तो सब के अंदर देखो दूदू सरकल यहां पे हैं कोई दिक्कत नहीं बिल्कुल भी नहीं और एक चीज़ में आपको बताता हूं यह जो ट्रैंगल है और सरकल इन दोनों क और अंदर है यह रहेगा आठेंगल फैसा नहीं कि मुड़ेगा ना फुले घर जो इसके बाहर में घर कндर ठीक है तो बाहर में कि कि आखम ले जिए जो नहीं घर रोंक बीदिए फिल्पर नीचे नहीं होंगे take it be भी हमारा गलत है अब रहा हमारा C & D के अंदर देखो इन दोनों में बिल्कुल भी ठीक है कोई दिक्कत नहीं इनके rectangle के अंदर देख रहा आपको और circle भी हमारा भी ठीक ठाक है अब दिक्कत क्या है इसका triangle जब आप खोलोगे न तो इस सैड में ऐसे बनेगा यह जो अंदर की सैड है उपर वाला भी जब बनेगा तो बहले उपर में जाएगा तो क्या अंदर यह वहने देखो triangle की साथ क्या किया गया उसको उटा कर दिया ठीक है ऐसा थोड़े बनेगा यह दोनों जब अंदर की साइड है तो यह दोनों भी अंदर की साइड होने चाहिए तो जो कि हमारा डी वाला यह तुनों फोडों दिख रहा है वह बनी दी हमारा बिलकु एक triangle ठीक है और यह ऐसा फोडो काट रहूँ तो यह triangle खुलने के बाद जो फोलोगे तो इधर ऐसा बनेगा ना और नीचे उसका water mirror हो जाएगा नीचे में कैसा होगा देखो इसके बगल में ना side mirror करते हैं और नीचे में उसका water mirror करते हैं यह चीज दिमाग में लाना अब इ अंदर की side जैसे B के अंदर देखो क्या है ना गलत है इसको देखो अंदर की side कर दिया गया है इसका triangle देखो इसी की तरह कर दिया गया खोलने के बाद तो बदल जाएंगे ना यह अब चीज देखो यहाँ पेक से आपको बताता हूं यह वाला जो photo है ना यह उल्टा है तो A के अंदर है अब तो B हमने cut दिया था दोनों एक जैसे हैं अब देखो C D के अंदर वैसा नहीं है तो यह नहीं हो सकता है C हमारा हो सकता है ठीक है अब देखो C का यह photo देखो इस triangle में बहुत ही कड़़ है विकास उपर वाले का नीचे में तो mirror हो जाता है ना water mirror ठीक है तो यह किसी की तरह same to same लिखा गया C के अंदर तो B काट रखा था C काट गया D काट गया बचा कौन सा है तो क्या चीज सीखा आपने यहां पर जंपी पिंपर को कट करते हो तो उसके चाहिए यहां पर कटो यहां पर कटो कहीं भी हो उसको खोलने के पाद उसके just भगल वाला मे यह और सिखाऊंगा चलो इसको खोलो तो इसको खोलो के तो इसका water mirror करो कि तो क्या जाएगा जो star यहां पर है इधर आएगा यह अंदर वाला अंदर ही रहेगा ट्रेंगल कहा जाएगा बाहर के साइड है तो यह बाहर ही रहेगा बंट राइट वाला left में आएगा और यह square यह square जिस्ट पैसी बाहर करा है गलत है यह चीज नहीं बिल्कुल भी ओके अब देखो और कुछ चीज चाट सकते हैं अपने वह corner पर star चाहिए था ना इसके अंदर देखो क्या है गलत है side mirror करना सीख गया होंगे ला जो चीज बिल्कुल भी corner पर मेरा भी corner रहेगा तो यह दोनों मेरे को एक जैसे लग रहे है ठीक है बट गाई जी स्टील देखो इस पोजिशन पर तो मेरा कोई changes होना ही नहीं चाहिए तो इसने बी में इसको change कर रखा गया है यह बिल्क cutting जड़ा हो देखो इसके corner पर भी काटेगा है corner पर और इसके जब बीच में अगर मालो देखो कोई चीज बीच में cut दोगे ना यह चीज तो खुलेगा तो यह फैल जाएगा ठीक है तो यह फैल के थोड़ा बड़ा बन जाएगा है ना जिस तरीके से तो यह rectangle type से cut है तो य बीच में जैसे cut है बैसी cut के बड़ा हो जाएगा बी number बस अभी इतना ही से पकड़के answer कर सकते थे आगे की एक टिंद का मेरर करो चलो इसकी मेररिंग में कोई चीज चेंजेस होगी लग रही है अब कुछ लोग इसको नीचे का ऊपर मत कर देना वह साइड में एक मेरर है थीक है इस साइड में इसको मालो सीसा रखा है अब जो left में है ना वो right ही आजगा खाली इधर से जुन-जु मेरर करोगे ना तो के देखो जब हम छुटी के लिखते ना small के तो के नीचे की side होता है उपर की side कर दिया गया जहां से देखो के समझ में आजाएगा is k को देखो नीचे में ज्यादा तो C and D कड़ गया, अब मेरे को इन दुनों में छाटना है, तो मेरे को यह सब एक जैसे लग रहे हैं, जो एक जैसे लग रहे हैं, उनको रहन दिया करो, आगे बढ़ दो, R डिफरेंट लग रहे हैं, अब R नीचे की साइड की दिशे चल गया, उल्टा थोड़ी होगा, R तो साइड बड़ यहां पर 2 है, तो Q के बाद 2 है, Q के बाद 2 है, तो 2 आएगा मारा D कड़ गया, अब देखो इन सब में 2,2 का रोटेशन सही है, इसमें 9,9 का रोटेशन सहीchu है, अब देखो इसमें N है और 5,5 का उलिम्ट है, तो 9 के बाद 5 है, देक необход You तो 9 के बाद 5 है, आप ठीक है सी हमारा बिल्कुल भी सही अंसर है चलो 21 नंबर में मेरेर करोगी इसका क्या बनेगा बताओ बस जो चीज उपर उपर ही रहेगा लेकिन जो इधर की साइट देख रहा है वो उधर जाएगा सी नंबर असान था ना चलो अब वाटर मेरेर करो देखो उपर लिखा गया सवाल में जुरूर पढ़ना जल चवी का है या फिर बाटर इमेज का है इसको पढ़ना छोड़ना मती है अब देखो नुकलियर का यह आपना आपको जस्टिस के नीचे में मेरेर लगा दो जो जहां पर वही पर रहेगा खली उलट जाए अब इसका भी आर से मत स्टार्ट करने लगना कि यार पहले आजाएगा फिर ये आजाएगा फिर में जो जाया है वही रहता तो यह मारा कड़ इसके अंदर उल्टा है यूल्टा है अल उल्टा है अब लेकिन फिक भी तो फिल वैसे ही होगा यह जो कर हम आप एसे कब लिख थे जब साइड़ों मिर लगते ह तो यह E तो होगा नहीं, हमारा A and 3 दोनों कड़ गया, इन दोनों में देखो U and C एक जैसे लेकिन L डिफरेंट है, तो भाई L को जब नीचे की साइड से गुमाएंगे न, तो L का यह मूँ धर ही रहेगा, ऐसे बनता यह, ऐसी थोड़ी जाता है, ठीक है तो 4 हमारा बिल्कु तो उपर का नीचे आएगा, तो यह अभी भी वैसा ही रहता है, तो A and 3 तो ऐसे छट गया, इन दोनों में जो होगा, T and T में डिफरेंस देख लो, T अगर इस तरीके से यह ना, तो यह ओना मूँ धर है, तो इधर ही रहेगा, F जैसा लगेगा यह, ठीक है, जो कि 4 के अंद इन दोनों को एक साथ कर दिया गया, इन दोनों को एक साथ उपर नीचे थे तो यह तो होगा नी, इन दोनों को भी एक साथ कर दिया गया, इन दोनों को एक साथ तो यह भी नहीं होगा, बिकाद यह उपर नीचे थे, एक अंड तीन में देख लो, अंसर, लेकिन जो फूट की साइड मिरर करोगे तो कैसा आया फिर उपर की साइड करोगे तो कैसा होगा तो सरकल नीची है ना तो उपर की साइड सरकल जाएगा भाई पहली बात तो उपर की साइड सरकल अब देखो तीन में चार में तो इधर कहां चला गया यह राइट साइड से सरकल है ना तो उसको different क्या है वो चीज़ आपको बतानी है difference मतलब सबसे अलग क्या भिन क्या है तो ABCDE में से देखो अराम से वीडियो को रोक के देखोगी तो दिखेगा ना इसका ये triangle इसका dot dot triangle dot triangle एक साथ नहीं है इसमें dot triangle देखो लेकिन इसका dot triangle विल्कुल भी एक सीधी लाइन में है बाकी वैसे किसी के अंदर नहीं है तो D हमरा विल्कुल भी अलग है different है ठीक है आगे देखते हैं अब खुद से करो इसमें दिमाग लगाओ क्या हमारा सही है क्या अगलत है क्या different है इसके अंदर है अगर आपने वीडियो को रोग के थोड़ से अगर इसको वाटर मिरर कर रहे हैं यह पोजिशन तो मेरा नीचे में भी इसी साइड होना चीए था लाइक इस तरीके से आपको छोड़ेंगी नहीं नौरवर्बल के अंदर आपको पूरी चीजों को फॉलो करते रहना है अच्छे सिट्ट हो ठीके आप देखो राइट लेफ्ट भी छोड़ना नहीं है अब इसके अंदर को यह फूटो पकड़ लो लाइक मैं इसके अंदर क्या पकड़ लो ट् चाहता नहीं है न दिख रहाल आपको मे घिकर लोट सब्सक्राइब करेंगल के राइटमे च्छाता लेकिन इसके लेफ्ट में छाता है इस ट्रैंगल के लेट में चाहता है इस Er अंगल का चाता जो है न उल्टा ख्लोकवाइस में है तो चाता ही मालो न इसको और क्या तो सी में आपना सही अंसर है different deception 90 नमर बताओ सबसे अलग कौन सा हो जागा इसमें से ल की वैल्यू 12 है और भाउल की अलफा जागा गलत दें रखा गया इसकंदर सिंपल 12 नमर प्लतो प्लत सबसे बताओ क्या है यह क्या थार्ड फिगर वाली है यह फोर फिगर वाला मतलब फोर साइड वाला फिगर है पेंट्यागॉन है है एक ट्रैंगल है स्क्यार है पेंट्यागॉन है मतलब तीन चार पांच चे पाच ऑप चीज़ें देखो इसके अंदर ना तीन चार पांच है ग्लॉक्वाइज हो चाहिए एक सीरीज में है तीन के बाद एक उल्टा भी जाओगे न आपको तीन चार चार के बाद पाच है मतलब तीन के बाद चार चार के बाद पाच इसमें देखो तीन के बाद चार चार के बाद पाच है तो यह गलत हो गया ना इसमें देखो तीन के बाद चार पाँच है प्र पाच है तो यह गलत हो गया ना इसमें देखो तीन के बाद चार पाँच ह यहां पर ठीक है चलो फिर कॉमेंट करके बताओ आपने खुद से कितने सही किये और कोस्टगार्ड एरफोर्स में भी एक एक्जाम में आने वाले सारे जितने भी नॉन्वर्बल के टाइप थे मैंने कराती है इससे यहां कुछ नहीं आने वाला है ठीक है बागी गाई फिग और रख्षक बैच है हमारे लिए कोस्टकार्ड जेडी और यांतरी के सेक्शन वान के लिए बागी गाई मिलते नेक्षोटे में तब तक लिए बाब बाई वीडियो को लाक्तिके शेर कर देना और रिट्रियोड इस्टडी को सब्स्क्राइब कर लेना अगर आप यूज क करने नहीं है तो वाटसप करके आप से रेलेटेट कोई भी क्यों को पूछ सकते हो